दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं सूक्ष्म शिक्षण पाठ्य योजना के अंतर्गत पाठ Prastavana kaushal का। इसमें सबसे पहले आप अपने महाविद्यालय का नाम लिखते हैं। जैसे मेरे महाविद्यालय का नाम है श्री मोहन धनसीरा स्नातकोत्तर महाविद्यालय, जंगल बेलहर, संत कबीर नगर। उसके बाद छात्राध्यापक का नाम रहता है, जैसे मेरा नाम Hemant Shukla है। उसके बाद हम एक खांचा बनाते हैं। ये जो खांचा होता है इसको आपको ब्लैक बोर्ड पर भी Representation देना रहता है इस खांचे का। इसी तरह आप उस पर बनाते हैं। इसमें सबसे पहले आप दिनांक, कक्षा, वर्ग, विषय, उप विषय, कालांश और अवधि लिखते हैं। जैसे आज का दिनांक है दो फरवरी 2020, कक्षा छः, वर्ग का विषय गणित है, उप विषय रेखा गणित है, कालांश सेकंड है और अवधि है, सॉरी यहाँ गलती हो गया है, अवधि पाँच से सात मिनट रहता है। उसके बाद प्रकरण जो होता है बाद में लिखा जाता है, हमने पहले लिख दिया है, आपको बाद में लिखा जाएगा। कौशल के जो घटक होते हैं ये पूर्ववत रहेंगे पहले के अनुसार ही। मैंने बहुत वीडियो बनाया है पाठ Prastavana kaushal का, आप दूसरे वीडियो में भी घटक देख सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसमें हम पूर्व ज्ञान लिखते हैं, बच्चे रेखा के बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं। इसमें आप बच्चों से ऐसा क्वेश्चन करते हैं जो पहले से वो जानते हैं। पाठ प्रस्तावना के जो प्रश्न हैं इस प्रकार हैं। पहले हम छात्रों से प्रश्न करेंगे, बच्चों आप स्कूल में किस पर लिखते हैं? तो बच्चे बताएंगे सर हम कॉपी पर लिखते हैं। फिर हम क्वेश्चन करेंगे कॉपी पर क्या खींची हुई होती है? फिर बच्चे बताएंगे सर कॉपी पर रेखा खींची होती है। उसके बाद हम फिर पूछेंगे रेखा के बारे में आप क्या जानते हैं? अब ये बच्चों के लिए समस्यात्मक क्वेश्चन हो गया। वो तो रेखा तो जानते हैं कि हाँ रेखा खींची गई है, लेकिन रेखा किसे कहते हैं इसके बारे में तो जानते नहीं हैं। ये समस्यात्मक क्वेश्चन हो जाएगा, बच्चे चुप हो जाएंगे। उसके बाद आप जो है कथन उद्देश्य कहेंगे। मैं आपको यहाँ पर एक ये दिखा दे रहा हूँ, सूक्ष्म शिक्षण पाठ Prastavana kaushal का जो होता है Representation ब्लैक बोर्ड पे आपको इसी तरह लिखना रहता है। ऊपर आप सूक्ष्म शिक्षण लिखेंगे, फिर पाठ Prastavana kaushal लिखेंगे, उसके बाद दिनांक, कक्षा, वर्ग, विषय, उप विषय, कालांश, अवधि, जो जो दिनांक रहेगा, जो कक्षा रहेगा, जिसके बारे में आप बताने वाले हैं, वो सब ऐसे आपको ब्लैक बोर्ड पे लिखना रहता है। मैं आपको यहाँ बता दे रहा हूँ। उसके बाद प्रकरण लिखा जाता है, फिर हम बच्चों से क्वेश्चन करते हैं जो ऊपर क्वेश्चन दिया गया था। उसके बाद जब बच्चे नहीं बता पाते हैं, जहाँ फंस जाते हैं, यही प्रकरण में हम वहीं लिख देते हैं। मान लीजिए यहाँ प्रकरण रेखा लिख दिया जाएगा, ये तो हिंदी संस्कृत का है, कुछ और ही लिखा रहेगा। उसके बाद हम कथन उद्देश्य कहेंगे, बच्चों आज हम सब रेखा के बारे में विस्तार से अध्ययन करेंगे। उसके बाद निरीक्षण तालिका, इसमें कौशल के घटक, पाठ Prastavana kaushal के आठ घटक होते हैं। टैली चिन्ह जो रहेगा वो निरीक्षक आपके कौशल के अनुसार आपने कैसे बच्चों को पढ़ाया है वो उसके बारे में सही गलत का निशान लगाएगा। उसके बाद सुझाव आलोचना जो रहेगा, निरीक्षक आपने किस तरह से पढ़ाया है बच्चों को उसके बारे में अपने विचार और सुझाव को यहाँ पर व्यक्त करेगा। उसके बाद हस्ताक्षर निरीक्षक और हस्ताक्षर पर्यवेक्षक। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। वंदे मातरम।